तो अभी मेरा फ़ोन चार्जिंग पे लगा हुआ है और जैसे ही मैं अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग से हटाता हूँ तो कुछ इस तरह से साउंड आती है।
मालिक चार्जर क्यों हटाया मैं चार्ज हो रहा था।
थोड़ी देर बाद जैसे ही मैं फ़ोन को दोबारा चार्जिंग पे लगाता हूँ तो कुछ इस तरह की आवाज़ आती है।
चार्जिंग लगाने के लिए शुक्रिया।
Hello friends, welcome back to the quick support dot tech channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की चार्जिंग नोटिफिकेशन को कैसे चेंज कर सकते हो कुछ इस तरह से। सो चलिए देखते हैं कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जैसे आप उस पर क्लिक करते हो आप इस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाते हो। तो इस वेबसाइट की मदद से आप अपने टेक्स्ट से स्पीच जनरेट कर सकते हो, वो भी रियलिस्टिक लगेगी। तो यहाँ पर आपको गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है टेक्स्ट टू स्पीच ऑडियो, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेसिंग होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिसमें कि आपको लैंग्वेज पे हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको हिंदी मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर आपको वॉइस के ऊपर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे वॉइस मिल जाएंगे, तो आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो इस वेबसाइट की मदद से सबसे पहले हम चार्जिंग कनेक्ट होगा उसके लिए साउंड जनरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है चार्जिंग लगाने के लिए शुक्रिया। तो यहाँ पर क्रिएट ऑडियो पर क्लिक करना है। थोड़ी सी प्रोसेसिंग होने के बाद आपकी ऑडियो क्रिएट हो जाएगी। तो आपको सिंपली डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके इस ऑडियो को डाउनलोड कर लेना है। सेकंड ऑडियो हम जनरेट करेंगे, जैसे हम चार्जिंग लगा है मोबाइल और उसको हटा देते हैं तो इसके लिए किस तरह का साउंड जनरेट होगा। तो मैंने यहाँ पर लिखा है चार्जर क्यों हटाया, मैं चार्ज हो रहा था। तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हो। तो यहाँ पर क्रिएट ऑडियो पर क्लिक करना है, थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी, उसके बाद आपकी ऑडियो जनरेट हो जाएगी। सिंपली इस ऑडियो को भी आपने डाउनलोड कर लेना है। तो थर्ड ऑडियो हम जनरेट करेंगे जब हमारा मोबाइल फ़ोन 100% चार्ज हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर लिखा है मैं 100% चार्ज हो चुका हूँ, कृपया चार्जर हटा दीजिए। तो क्रिएट ऑडियो पर क्लिक करेंगे, थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी, आपकी ये ऑडियो भी जनरेट हो जाती है। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको ऑडियो डाउनलोड कर लेनी है। उसी तरह से आप और भी ऑडियो जनरेट कर सकते हैं अपनी मर्जी से, जो भी आपको अच्छा लगे। उसके बाद जाना है आपको प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर battery sound notification आपको एप्लीकेशन सर्च करनी है और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हो, एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिसमें कि नीचे लिखा हुआ है battery sound notification, तो आपको इस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा, जिसमें लिखा है डिस्प्ले ओवर अदर ऐप। तो यहाँ पर आपको battery sound notification के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन को परमिशन दे देनी है। जैसे परमिशन आप दे देते हो, नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह से आता है battery sound notification चेक। तो आपको इसके ऊपर दोबारा से क्लिक करना है और आपको बैक कर देना है। जैसे आप बैक करते हो, मेन इंटरफेस कुछ इस तरह का है इस एप्लीकेशन का। यहाँ पर आपको एक ऊपर प्लस का आइकन मिल जाएगा। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो, यहाँ पर मोड का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें कनेक्टेड, डिस्कनेक्टेड, फुल बैटरी और लो बैटरी के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कनेक्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिल जाता है ऑडियो फाइल, फाइल एक्सप्लोरर। तो हमें फाइल एक्सप्लोरर पर क्लिक करना है।
जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो हम ऑडियो सेलेक्ट करेंगे, चार्जिंग लगाने के लिए शुक्रिया। तो यहाँ पर इस ऑडियो को सिलेक्ट कर लिया है और उसके बाद आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। सेम इसी प्रोसेस के थ्रू आपको डिस्कनेक्टेड पर क्लिक करना है। डिस्कनेक्टर पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और अपनी सेकंड ऑडियो को चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको सेव के बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट हम दोबारा से प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और फुल बैटरी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, ऑडियो फाइल। तो यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपनी ऑडियो जो आपने डाउनलोड की थी उसको सिलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें कि परसेंटेज लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर हंड्रेड लिख देना है। उसके बाद आपको सेव के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस तरह से क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके तीन नोटिफिकेशन साउंड जनरेट हो चुके हैं। पहला तो बैटरी सौ परसेंट होगी तब का, उसके बाद कनेक्टेड, उसके बाद डिस्कनेक्टेड का। अब जैसे ही हम यहाँ पे इस एप्लीकेशन को क्लोज करते हैं, एप्लीकेशन क्लोज करने के बाद आप जैसे ही मोबाइल फ़ोन में चार्जर लगाएंगे या तो चार्जर को हटाएंगे तो इसकी नोटिफिकेशन टोन कुछ इस तरह से बजेगी।
मालिक चार्जर क्यों हटाया? मैं चार्ज हो रहा था।
तो इस ट्रिक से आप अपने मोबाइल फ़ोन की नोटिफिकेशन साउंड को चेंज कर सकते हो। तो मैंने आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप इसमें समझाया है। तो आप उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि स्टेटस बार में एक नोटिफिकेशन भी आ रहा है, बैटरी सर्विस चैनल। तो आप इसको टर्न ऑफ भी कर सकते हो। तो नॉर्मली इसको टर्न ऑफ करने के लिए एक सिंपल प्रोसेस रहता है, वो आपको सभी को ही पता होगा। तो आप यहाँ से इसके नोटिफिकेशन को ऑफ कर दीजिए। उसके बाद आपका यूआई बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, किसी को नहीं पता चलेगा कि आपने कोई भी एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल कर रखी है। तो बस यार आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक मार देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जोर से मार देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.